सो हेलो गाइस, सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Mohit expert में। तो भाई आज है आईपीएल का मैच नंबर 12 जो कि गुजरात टाइटंस और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच में खेला जाएगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में। मैच भाई दोपहर के साढ़े तीन बजे शुरू हो जाएगा। इस वीडियो के अंदर इस मैच के बारे में हम फुल डिटेल में बात करने वाली, तो वीडियो यार काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली, तो प्लीज़ सर इस वीडियो को पूरा ध्यान से और पूरे आखिरी तक देखना। और उसके पहले भाई जिस जिसने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट से जाकर ज्वाइन कर लेना। Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, साथ में मैं कमेंट में भी पिन कर दूंगा, तो यहाँ से जाकर यार ज्वाइन कर लेना। तो भाई पहले सबसे हम बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट की। देखो यहाँ की जो पिच है बैटिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी पिच है। पिछले जो मैचेस हैं वहाँ पर काफ़ी अच्छी बैटिंग हो रही है और हाई स्कोरिंग ग्राउंड है। वही बॉलिंग में देखोगे तो भाई इस पिच पर जो फेसर्स को अच्छा खासा हेल्प मिलता है और जो स्टार्टिंग के कुछ ओवर रहते हैं वहाँ भाई फेसर्स को बहुत ज़्यादा अच्छा हेल्प मिल जाता है बॉल बाउंस वगैरह कराने में, स्विंग कराने में। वही जो यहाँ पर भाई स्पिनर्स का रिकॉर्ड इतना कुछ खास नहीं है, स्पिनर्स ज़्यादा विकेट नहीं निकालते हैं। ग्राउंड स्टैट्स और स्कोरिंग पैटर्न देख लेते तो इस ग्राउंड पर टोटल भाई अट्ठाईस मैच खेले गए, जिसमें एवरेज स्कोर रहा एक सौ सत्तर रन का। पहले बैटिंग करने वाली टीम तेरह मैच जीती हुई, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम चौदह मैच जीती। स्कोरिंग पैटर्न देख लेते हुए बिलो स्कोर वन फिफ्टी यानी कि वन फिफ्टी के नीचे का स्कोर इस ग्राउंड पर सात बार बन चुका है। स्कोर बिटवीन वन फिफ्टी टू one sixty nine भी सात बार बन चुका है। स्कोर बिटवीन वन सेवेंटी टू one eighty nine आठ बार बन चुका है। और ये बार स्कोर वन नाइन्टी यानी कि एक सौ नब्बे के ऊपर का स्कोर इस ग्राउंड पर छः बार बन चुका है और ग्राउंड का एवरेज स्कोर रहता है एक सौ सत्तर रन। चलिए अभी हम दोनों टीम का हेड टू रिकॉर्ड देख लेते हैं। तो दोनों टीम ने आपस में टोटल तीन मैच खेले, जिसमें से दो मैच जीता गुजरात टाइटंस ने, एक मैच जीता सनराइजर्स हैदराबाद में। रिसेंट फॉर्म देख ले तो भाई गुजरात टाइटंस पिछले पाँच में से यहाँ पर दो मैच जीते, तीन मैच हारी है। वही सनराइजर्स हैदराबाद पिछले पाँच में से एक मैच जीते और चार मैच हारी है। बाकी गुजरात टाइटंस पिछला मैच यहाँ पर हार कर आ रही है, वही सनराइजर्स हैदराबाद जीत कर आ रही है और काफ़ी अच्छे खेले थे यहाँ पर सनराइजर्स हैदराबाद। बाकी आज के मैच के जीतने के चांसेस भैया गुजरात टाइटंस के थोड़े ज़्यादा रहेंगे क्योंकि उनका होम ग्राउंड रहने वाला है। बाकी यार आपके हिसाब से आज का मैच कौन जीतने वाला है कमेंट कर कर जरूर बताना। मेरे हिसाब से तो भैया आज गुजरात टाइटंस काफ़ी आराम से जीतने वाली है। चलिए अभी हम दोनों टीम की प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात कर लेते हैं भाई गुजरात टाइटंस के प्लेइंग इलेवन की, तो भाई यहाँ ओपन करेंगे शुभमन गिल और वृद्धिमान साहा। तो भाई गिल का जो फॉर्म है भाई इतना कुछ खास नहीं रहा, ज़्यादातर इनके मैचेस देखोगे तो भाई बिल्कुल भी स्कोर नहीं कर रहे हैं। पिछले मैच में आठ रन, उसके पहले इकतीस रन, उसके पहले तेईस रन, आठ रन, नौ रन। तो बीच में भाई एक बढ़िया इनिंग आई सतहत्तर रन की और यहाँ पर जो आईपीएल का पहला मैच खेला था इन्होंने मुंबई के खिलाफ वहाँ इकतीस रन की। बाकी ज़्यादातर मैचेस इनका देखोगे तो इतने कुछ खास नहीं गया अभी तक। वही वृद्धिमान साहा भाई यहाँ पर ज़्यादा स्कोर नहीं कर पा रहे, अभी तक कोई भी बड़ी इनिंग नहीं आई है। पिछले मैच इक्कीस रन, उसके पहले उन्नीस रन, बीस रन, चार रन। बाकी साई सुदर्शन भाई बहुत ही बढ़िया फॉर्म में, पिछले दोनों ही मैच में इनके काफ़ी अच्छे गए। पिछले मैच में सैंतीस रन, उसके पहले पैंतालीस रन। विजय शंकर का फॉर्म इतना कुछ खास नहीं रहा यहाँ पर पिछले मैच में बारह रन, पर आईपीएल के पहले जो मैचेस थे वहाँ काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे थे, अच्छा खासा स्कोर भी कर रहे थे। मिलर का भी फॉर्म इतना कुछ खास नहीं है, ज़्यादा ये भी स्कोर नहीं कर रहे, कोई बड़ी इनिंग अभी तक आई नहीं रही है। बाकी उमर जई भाई बढ़िया फॉर्म में बैटिंग और बॉलिंग काफ़ी अच्छी कर रहे हैं। पिछले मैच ग्यारह रन, उसके पहले सत्रह रन प्लस दो विकेट, उसके पहले चार विकेट। तो इनका जो फॉर्म है बैटिंग और बॉलिंग दोनों से काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिला है।
राहुल तेवतिया भाई बैटिंग काफ़ी ज़्यादा लेट आती है इनकी। बाकी राशिद खान भाई बढ़िया बॉलिंग करा रहे, पिछले मैच में दो विकेट में निकाला था। बाकी आज के मैच में भाई शायद इनको विकेट नहीं मिले, क्योंकि भाई स्पिनर्स का जो रिकॉर्ड है भाई इस ग्राउंड पर इतना कुछ खास नहीं और जो ग्राउंड पर मैच खेले था मुंबई के सामने वहाँ भी इनको विकेट नहीं मिला था। पर उसके पहले कुछ मैचेस देखोगे भाई आईपीएल के पहले बहुत बढ़िया फॉर्म में थे, उसके पहले एक विकेट, चार विकेट, तीन विकेट ऐसा करके वो परफॉर्म कर रहे थे और काफ़ी अच्छी वहाँ पर वो बॉलिंग करा रहे थे। और पिछले पाँच मैच में उन्होंने टोटल दस विकेट निकाला है और सिर्फ एक ही मैच हुई है विकेट लेस गए। बाकी उमेश यादव भाई पिछले मैच में दस रन मारा था, पर यहाँ बॉलिंग कराई थी जहाँ पर उनको विकेट नहीं मिला था। उसके पहले वाले मैच में दो विकेट निकाला था, उसके पहले चार विकेट, दो विकेट। तो भाई अच्छा खासा फॉर्म रहा है, रेगुलर विकेट ये भी निकाल रहे हैं और काफ़ी अच्छी बॉलिंग भी करा रहे हैं। स्पेंसर जॉनसन भाई इनका पिछले यहाँ पर सात आठ मैचेस देखोगे तो भाई किसी भी मैच में ये विकेट लेस नहीं गए, कम से कम भाई एक विकेट निकालते और ज़्यादातर मैचेस इनके देखोगे तो भाई एक से ज़्यादा विकेट इन्होंने निकाला और काफ़ी अच्छी बॉलिंग भी करा रहे हैं। वही साई किशोर का फॉर्म इतना कुछ खास नहीं है, ज़्यादातर मैचेस में इनको विकेट ही नहीं मिल रहा है और जैसे कि मैंने बताया स्पिनर्स के लिए इतनी कुछ खास पिच रहने वाली नहीं है, तो इनको भी शायद भाई आज विकेट ना मिले। हैदराबाद की भी प्लेइंग इलेवन देख लेते तो भाई यहाँ ट्रेविस हेड और मयंक अग्रवाल ओपनिंग करेंगे। तो ट्रेविस हेड का जो फॉर्म है भाई बहुत ज़्यादा अच्छा रहा है, पिछले मैच में बासठ रन, उसके पहले तैंतीस रन, पैंतालीस रन, चौबीस रन, तो भाई रेगुलर स्कोर कर रहे हैं और ज़्यादातर मैचेस इनके देखोगे तो भाई अच्छा खासा इन्होंने स्कोर किया हुआ है। वही मयंक अग्रवाल भी ठीक ठाक बैटिंग कर रहे, पिछले मैच ग्यारह रन, उसके पहले बत्तीस रन, उसके पहले उनसठ रन, तो ये भी भाई ठीक ठाक सा परफॉर्म कर रहे हैं। बाकी अभिषेक शर्मा का पिछला मैच बहुत ज़्यादा अच्छा किया था भाई, तिरसठ रन मारा था, उसके पहले भी कुछ मैचेस देखोगे तो भाई अच्छा खासा वो वहाँ पर स्कोर कर रहे थे। एडम मार्करम भी भाई बढ़िया यहाँ पर बैटिंग कर रहे हैं और पिछले दो तीन मैचेस इनको देखोगे तो भाई यहाँ पर बॉलिंग नहीं करा रही है। पिछले मैच में भाई बैटिंग से बयालीस रन मारा, उसके पहले अठारह रन, उसके पहले पच्चीस रन प्लस एक विकेट, उसके पहले तेरह रन प्लस एक विकेट, उसके पहले चालीस रन। हेनरिच क्लासन का भी जो फॉर्म है भाई बहुत ज़्यादा अच्छा रहा है, पिछले मैच में यहाँ पर अस्सी रन मारा, उसके पहले तिरासी रन, उसके पहले नौ रन, चौहत्तर रन, तेईस रन। तो भाई यहाँ देखोगे तो भाई बहुत बड़ी बड़ी इनिंग खेले और काफ़ी अच्छी ये बैटिंग कर रहे हैं। अब्दुल समद भाई बैटिंग काफ़ी ज़्यादा लेट आती है, इसीलिए यहाँ पर इन्होंने ज़्यादा कुछ स्कोर किया हुआ नहीं है। शाहबाज अहमद को भाई पिछले मैच एक विकेट मिल गया था, उसके पहले सोलह रन, उसके पहले एक विकेट, उसके पहले ज़्यादातर मैचेस इनका देखोगे तो भाई इन्होंने यहाँ पर बॉलिंग से परफॉर्म किया है, बैटिंग से कोई बड़ी इनिंग अभी तक आई नहीं है। पैट कमिंस भाई बढ़िया बॉलिंग करा रहे, रेगुलर विकेट निकाल रहे, पिछले मैच में भी दो विकेट निकाला था, उसके पहले एक विकेट निकाला था। जयदेव उनादकट ने भाई पिछले मैच में खेला था जहाँ पर दो विकेट निकाला था, और जयदेव उनादकट के भाई ज़्यादातर मैचेस देखोगे तो भाई इनको विकेट नहीं मिला है और एक दो मैचेस इनके थोड़े ठीक ठाक गए। बाकी भुवनेश्वर कुमार ने भाई आईपीएल में अभी तक एक भी विकेट नहीं निकाला, पिछले दोनों मैच विकेट लेस गए। पर आईपीएल के जो पहले इन्होंने मैचेस खेले थे भाई वहाँ डोमेस्टिक में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रहा था, रेगुलर विकेट निकाल रहे तो यहाँ पर देखोगे तो उसके पहले दो विकेट, तीन विकेट, पाँच विकेट ऐसा करके उन्होंने परफॉर्म किया था। मयंक मार्कंडे भाई यहाँ पर ये भी अच्छा खासा बॉलर है और पिछले मैच इनको विकेट नहीं मिला था, पर उसके पहले दो विकेट निकाला था और इनका भी जो बॉलिंग रहता है भाई काफ़ी अच्छा रहता है और ये भी रेगुलर विकेट निकालते रहते हैं। तो भाई ये रहने वाली हमारी आज की टीम, जहाँ पर हमने दो विकेट पर चार बैट्समैन, दो ऑलराउंडर, तीन बॉलर को लिया है। यहाँ पर कैप्टन रखा भाई हमने हेनरिच क्लासन को, वाइस कैप्टन रखा उमर जई को। एंड मैंने यहाँ पर कुछ कैप्टन वाइस कैप्टन भी सजेस्ट किए, तो ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो अजमतुल्ला उमर जई, साई सुदर्शन, एडन मार्करम, रिद्धिमान शाह और मोहित शर्मा को captain vice captain and Mohit Sharma को तो ज़रूर से ट्राई कर सकते हो आप। बाकी स्मॉल लीग के लिए सबसे बढ़िया सेफ़ ऑप्शन रहेंगे Heinrich Klaasen, Travis Head, Shubman Gill, Abhishek Sharma. Different pick की बात करें तो मैंने उसके बाद चार प्लेयर बताया, David Miller, Mayank Agarwal, Spencer Johnson और भुवनेश्वर कुमार। चार ही बहुत ही बढ़िया प्लेयर और इसमें भाई मयंक अग्रवाल और स्पेंसर जॉनसन तो भाई रेगुलर परफॉर्म भी कर रहे हैं, फिर भी इनका सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा कम है। तो अब अपनी ग्रैंड लीग की टीम में इनको ले सकते हो। बाकी अभी के लिए जो मैंने टीम अगर उसमें कुछ भी चेंजेस करता तो वो मैं आपको हमारे Telegram Channel पर बता दूंगा। तो सभी लोग याद से जाके भाई हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना एंड हो सके तो भाई हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना एंड इस वीडियो को भी लाइक कर देना। तो मिलते किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए यार बाय।